हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji 24/7 में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो हम लोग दसवीं कक्षा का मैथ्स का चैप्टर नंबर एक, जो कि है वास्तविक संख्या यानी कि Real number, उनके सभी VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे, जो कि आपके वास्तविक संख्या का पार्ट तीसरा वीडियो होगा। ठीक है, इससे पहले आपको दो पार्ट वीडियो बना करके डाल दिया गया है, आप जाकर के प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करें ताकि आप पार्ट बाय पार्ट किसी वीडियो को देख सकें। ठीक है, इसमें से क्या हुआ, इसमें से हम लोग क्या किए हैं कि दस दस प्रश्न का एक सीरीज बनाए हुए हैं, जिसमें कि दस प्रश्न को लेकर के आपको सॉल्यूशन कर दिया गया है और आप उसको आसानी से जा कर के देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर भी कुल कितने प्रश्न लिया गया है तो दस प्रश्न लिया गया और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो कि VVI प्रश्न और एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न है, जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाने की संभावना रहती है। ठीक है, उनको सॉल्व करेंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट किया जाता है कि वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखें, आप जरा सा भी वीडियो को स्किप नहीं करेंगे। और साथ ही अगर यदि आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबा के सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर कुछ प्रश्न है, जो कि पहला प्रश्न आपको दिया गया है, यहाँ पर पाई है, क्या कह रहा है कि पाई है, पाई है तो ऑप्शन में दिया हुआ, यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ, क्या है ऑप्शन में पहला परिमेय संख्या, दूसरा में बी नंबर में अपरिमेय संख्या, तीसरा में सी नंबर में पूर्ण संख्या, चौथा डी नंबर में क्या है पूर्णांक संख्या। तो आप फटाफट कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए ठीक है, हो गया। चलिए अब इसका आंसर देखते हैं हम लोग क्या है। इसका आंसर होगा कि पाई जो है, पाई का मान हमेशा कितना होता है, देखिए पाई का मान होता है बाईस बट्टे सात। कितना होता है बाईस बट्टे सात, जिसमें कि आप सभी को पता है कि बाईस बट्टे सात क्या है, एक परिमेय संख्या है। क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या हो जाएगा, क्योंकि बाईस बट्टे सात जो है ये पी बट्टे क्यू के रूप में है, लेकिन पाई जो है यह परिमेय संख्या नहीं होता है। यह क्या होता है तो अपरिमेय संख्या होगा। क्या होगा, अपरिमेय। ठीक है, आप हमेशा ध्यान में रखेंगे, जरा सा भी कंफ्यूजन बना करके नहीं रखेंगे। पाई को याद रखेंगे क्या होता है, पाई जो होता है यह अपरिमेय संख्या होता है, लेकिन वही बाईस बट्टे सात की बात की जाए तो वो होगा कितना, क्या होगा, वो हो जाएगा परिमेय संख्या। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, परिमेय अपरिमेय संख्या। ठीक है, अब दूसरा नंबर में आपको रूट टू है एक, क्या हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन में परिमेय संख्या, बी में अपरिमेय संख्या, सी में प्राकृतिक संख्या, डी में एन ओ एन, यानी कि नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट आप कमेंट करके बताते जाइए कि रूट टू एक क्या होगा, ऑप्शन नंबर क्या हो, कौन सा इसका सही आंसर हो जाएगा, परिमेय संख्या होगा कि अपरिमेय होगा कि प्राकृतिक होगा कि इनमें से कोई नहीं होगा। फटाफट कमेंट करके बताइए। तो इसका जो आंसर होगा वो अपरिमेय होगा। क्यों होगा, क्योंकि रूट टू को यानी कि दो को रूट से बाहर नहीं निकाला जा सकता।
और आपको बता दिया गया है कि जब भी किसी संख्या को रूट से बाहर नहीं निकाला जा सकता, उस संख्या को क्या बोलते हैं, अपरिमेय संख्या कहते हैं, ठीक है। जो संख्या रूट से बाहर निकल जाए वह संख्या परिमेय संख्या होता है, आप हमेशा याद रखेंगे, ठीक है। तीसरा नंबर में चलते हैं हम लोग, क्या है, दो दशमलव एक दो एक एक दो, फिर है एक एक दो, फिर है चार बार एक, उसके बाद दो, इस तरह से चलते गया और कहाँ तक गया इसका कोई अता पता नहीं है। यह ना तो रिपीट हो रहा है ना तो रुक रहा है, कहने का मतलब ना तो आवृत हो रहा है ना ही शांत हो रहा है। आवृत कहने का मतलब क्या, अगर यदि यही दशमलव के बाद जो आपको एक दो आया, यही एक दो एक दो एक दो एक सीरीज में चलते रहता तो हम लोग इसको जो है कह सकते हैं कि ये आवृत है और अशांत है। तो आवृत जब होता है तो वो संख्या होता है परिमेय संख्या, ठीक है। आवृत संख्या अगर यदि नहीं भी रुके, वो चलते रहे तो वो हमेशा परिमेय संख्या में गिनती होता है, परिमेय संख्या उसका आंसर होता है, ठीक है। लेकिन जब उसका कोई सीक्वेंस ही नहीं बने, जैसे कि यहाँ आप देखिए कोई सीक्वेंस नहीं बना हुआ, जैसे एक दो है, उसके बाद दो बार एक आया फिर दो आया, यहाँ पर तीन बार एक आया फिर दो आया, यहाँ पर चार बार एक आया फिर दो आया, मतलब इसका कोई फॉर्मेट नहीं है, कोई सीक्वेंस बना हुआ नहीं है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे अपरिमेय संख्या। क्या बोलेंगे, अपरिमेय संख्या। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। चौथा नंबर में देखिए, चौथा नंबर में प्रश्न आपको पाँच दशमलव दो तीन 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 इस तरह से चलते गए। तो आपको अभी तुरंत बताया कि जब भी संख्या रिपीट करते जाए एक ही संख्या, वह संख्या क्या होगा, आवृत होता है, यानी कि पाँच दशमलव इसको लिख सकते हैं क्या, पाँच दशमलव दो तीन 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 चलते गया है, है ना, तीन तीन चलते गया, तो इसको क्या बोलेंगे, तीन पर रेकरिंग दे देंगे। जब भी आपको रेकरिंग पड़ जाए किसी संख्या में, इसको रेकरिंग या बार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसको दूसरे भाषा में बोलेंगे तो बार के नाम से भी जाना जाता है, जब ये लाइन ऊपर में ड्रॉ हो जाता है तो क्या होगा, जब भी किसी संख्या में रेकरिंग पड़ जाए तो उस संख्या को परिमेय संख्या में बदला जा सकता है, ठीक है, परिमेय संख्या में बदला जा सकता है। जब किसी संख्या में रेकरिंग नहीं पड़ सके, जैसे कि यहाँ पर आपको बताया कि बारह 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 गया था, तो यहाँ पर क्या करते, बारह में सिर्फ रेकरिंग दे देते, इसका मतलब समझा जाता है कि यह जो इस तरह से चलते गया है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर तीन पर रेकरिंग पड़ गया, कहने मतलब क्या हुआ, ये तीन तीन आगे चलते गया, तो इसको परिमेय संख्या में बदला जा सकता है। इसलिए इसका चार नंबर का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा आपका, चार नंबर का ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। उसके बाद पाँच नंबर में देखिए एक एक यानी कि ग्यारह दशमलव दो तीन पाँच छः चार। अभी आपको तुरंत इस टाइप का सवाल वहाँ पर सॉल्व करके बताया गया चार नंबर में, इसका फटाफट कमेंट करके बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। पांचवा नंबर में कौन सा ऑप्शन सही होगा, फटाफट कमेंट करते जाइए, ठीक है। तो इसका क्या है कि कह रहा है कि ऑप्शन में पूर्णांक संख्या, परिमेय संख्या, पूर्णांक संख्या, फिर से है क्या प्राकृतिक संख्या। तो क्या इसका आंसर क्या सही हो जाएगा, जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर जो होगा यह होगा परिमेय संख्या। क्यों परिमेय संख्या होगा अभी आपको तुरंत बताए। जब किसी संख्या के ऊपर में रेकरिंग पड़ जाए, इस तरह से लाइन पड़ जाए दशमलव के बाद, तो वो संख्या क्या होता है, परिमेय संख्या होता है।
उसी प्रकार छः नंबर में क्वेश्चन का आंसर दीजिए फटाफट। छः नंबर क्या है? छः नंबर में है एक बट्टे रूट सात, क्या होगा? परिमेय संख्या होगा, अपरिमेय होगा, सम होगा या विषम होगा? फटाफट कमेंट करके बताइए। इसका जो आंसर होगा वो अपरिमेय होगा। क्यों अपरिमेय होगा? क्योंकि रूट सात को, रूट अंडर सात को रूट से बाहर नहीं निकाला जा सकता है, इसलिए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा अपरिमेय संख्या। ठीक है, क्लियर है सबको? चलिए अब सातवां नंबर में देखिए, सात नंबर में है कि पाँच रूट दो, पाँच रूट दो क्या होगा? सम संख्या है कि प्राकृतिक संख्या है, कि परिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, क्या है? तो आपको फटाफट कमेंट में बताना है। तो ये हो जाएगा आपको क्या हो जाएगा? तो अपरिमेय संख्या होगा। आप सभी को जानते हैं कि यहाँ पर अपरिमेय संख्या क्यों होगा, क्योंकि इसको रूट से बाहर नहीं निकाला जा सकता है। ठीक है, क्लियर है? तो चलिए आठवां नंबर, आठवां आठवां नंबर प्रश्न में देखिए क्या है कि दो क्रमिक सम संख्या का एचसीएफ क्या होगा? फटाफट बताइए आप लोग। दो क्रमिक संख्या का जो है, क्रमिक सम संख्या का एचसीएफ क्या होगा? इसका एचसीएफ जब दो क्रमिक सम संख्या कोई ले लेते हैं, क्रमिक की मतलब क्या होता है? क्रमिक मतलब होता है लगातार, है ना, लगातार। ठीक है, लगातार कोई सम संख्या एग्जाम्पल के माध्यम से हम लोग ले लेते हैं, जैसे छः और आठ को ले लेते हैं। अब कह रहा है कि ये दोनों संख्या, जैसे छः आठ लिए या फिर आप रेंडमली कोई संख्या ले सकते हैं, जैसे चौदह सोलह भी ले सकते हैं। ये दोनों क्या है? सम संख्या, चौदह भी सम है और सोलह भी सम है, यहाँ भी छः सम है और आठ भी सम है। इन दोनों संख्या का क्या कर एचसीएफ क्या होगा? तो एचसीएफ जब भी इसका इसका निकालेंगे एक साथ, इसका इसका एक साथ निकालेंगे तो क्या होगा? एचसीएफ हमेशा आपको आएगा दो। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर सही। ठीक है, बी नंबर सही हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग का प्रश्न है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक पूर्णांकों के निम्न में से किसे प्रकलित करने का तकनीक है? मतलब किस चीज़ को फाइंड करने के लिए, किस चीज़ को ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करते हैं। आप लोग फटाफट कमेंट में बताइए क्या होगा इसका आंसर। नंबर ए में ऑप्शन है कि लॉसो, मोसो, सी में भागफल या शेषफल। तो आप बताइए फटाफट क्या होगा। यूक्लिड विभाजन का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग जो है हमेशा हम लोग क्या करते हैं, मौसो निकालने के लिए करते हैं। क्या करते हैं? मौसो निकालने के लिए करते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आखिरी प्रश्न हम लोग का है, आखिरी प्रश्न लास्ट प्रश्न है दसवां नंबर क्या कर रहा है कि भाज ए और भाजक बी के लिए A is equal to B Q plus R में आर के लिए कौन सा सत्य है? मतलब यहाँ पर आपको एक बना करके फॉर्मेट दिखाते हैं। जैसे हम लोग का भाजक यहाँ पर क्या दिया हुआ है, भाज्य है ए, भाज्य क्या है, जब भाग कर को लगाते हैं इस तरह से लिखते हैं, इसको क्या बोलते हैं, भाज बोलते हैं। भाज ए है, ठीक है, और भाजक क्या है तो बी है, भाजक क्या है बी है, और यहाँ पर क्या है कि शेषफल हम लोग का क्या होता है, शेषफल होता है आर.
अब इसी आर के संबंध में कहा जा रहा है, इसी आर के संबंध में कहा जा रहा है कि आर को, आर के लिए कौन सा कंडीशन फॉलो करेगा, मतलब शेषफल के लिए कौन सा कंडीशन फॉलो करेगा। मतलब शेषफल जो होता है इससे जीरो के बराबर होता है, ठीक है। शेषफल हमेशा जीरो के बराबर या फिर जीरो से क्या होता है, बड़ा होता है, लेकिन भाजक से क्या होता है, भाजक से हमेशा छोटा होता है, ठीक है। आप सभी को पता होगा भाजक से हमेशा छोटा होता है। जैसे मान चलिए हम यहाँ पर अगर यदि तीन से भाग दे रहे हैं, किस पर, आठ पर भाग दे रहे हैं, कितनी बार में लग जाएगा, दो बार में, तीन दूना छः, तो ये शेषफल जो बचा कितना बचा, दो बचा। ये जो दो बचा हमेशा क्या होगा, तीन से कम ही आएगा जब शेषफल बचेगा। इसलिए कहा जा रहा है जो आर जो है इससे छोटा रहेगा, बी से छोटा, जीरो से बड़ा या बराबर होगा, जीरो से क्या होगा, बड़ा या बराबर होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा C. R is, R is equal to क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू हो जाएगा जीरो और लेस देन बी। मतलब आर जो है बड़ा या बराबर होगा जीरो के, ठीक है, बड़ा या बराबर होगा जीरो से या फिर छोटा होगा ये बी से, यानी कि भाजक से। आप हमेशा याद रखेंगे यूक्लिड, आपको इसको रट ही जाना है बिल्कुल, ये बहुत ही VVI question है, आपको एग्जाम में पूछने की संभावना है। तो आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बटन को दबा दें, ताकि जब भी मैं क्लास टेंथ का ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव मैथ का वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके।